हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं चैनल SOL_DEFENCE। देखिए आज का अपडेट सोल के फिफ्थ एंड सिक्स सेमेस्टर के REGISTRATION के ऊपर होने वाला है कि आपके जो REGISTRATION है वो कब से स्टार्ट होंगे, एग्जामिनेशन फॉर्म कब तक आएगा जिसमें आपको अपने सब्जेक्ट सेलेक्ट करने होंगे फिफ्थ एंड सिक्स सेमेस्टर के, और आपका जो FEES STRUCTURE है वो क्या रहेगा आपके फाइनल ईयर का, जिसमें आपके दो सेमेस्टर इंक्लूड होंगे फिफ्थ एंड सिक्स सेमेस्टर, जो कि आपका लास्ट सेमेस्टर रहेगा। और मेन डाउट जो आपका फोर्थ सेम का RESULT है वो कब तक आएगा, क्योंकि बिना फोर्थ सेमेस्टर के RESULT के आपके REGISTRATION नहीं होंगे फाइनल ईयर के, जिसमें आपके फिफ्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर इंक्लूड है। अब ऐसा क्यों है, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करते हुए और वीडियो को लाइक करते हुए जरूर जाएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उसे भी जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपका जो फिफ्थ एंड सिक्स सेमेस्टर का REGISTRATION है वो आपका फाइनल ईयर का REGISTRATION माना जाएगा। अब आपका जो अकेडमिक कैलेंडर है उसके हिसाब से आपको बताया गया है कि आपके जो एग्ज़ाम है फिफ्थ सेमेस्टर के वो दिसंबर टू जनवरी के बीच में होंगे, और जो सिक्स सेमेस्टर के हैं जैसे इस बार हुए थे मई के जून के बीच में, वो आपके सिक्स सेमेस्टर के एग्जाम होंगे। अब दिसंबर टू जनवरी के बीच में आपके होने वाले हैं फिफ्थ सेमेस्टर के एग्जाम। तो आपको जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो कब तक आएगा, उससे पहले हम देख लेते हैं RESULT कब तक क्लियर कर दिया जाएगा फोर्थ सेमेस्टर का। अभी देखिए सबसे मेन जो सोल का टास्क था सिक्स सेमेस्टर का RESULT निकालना, ताकि वो आगे अपने कोई भी फॉर्म भर सके। तो सिक्स सेमेस्टर का फाइनली आज सभी कोर्सेज का RESULT अपडेट कर दिया गया और रिलीज कर दिया गया है। अब सिर्फ बचा है तो क्या, फोर्थ सेमेस्टर और फर्स्ट सेमेस्टर के कुछ कोर्सेज हैं। फर्स्ट सेमेस्टर के भी कुछ कोर्सेज का बचा है और फोर्थ सेमेस्टर का तो अभी कुछ भी स्टार्ट नहीं हुआ है। अब इसके आने के आसार कब तक हैं, देखिए इसके आने के आसार अगस्त में ही दिख रहे हैं। अगस्त में आपको लास्ट वीक तक हो सकता है कि कुछ कोर्सेज के आपके फोर्थ सेमेस्टर के RESULT देखने को मिल जाए, और ऐसा भी हो सकता है कि पूरे भी देखने को मिल जाए। अब ये तो क्लियर हो गया आपके फोर्थ सेमेस्टर के RESULT के बारे में अगस्त में आने के काफ़ी ज़्यादा आसार है। सारी चीज़ें प्रोबैब के ऊपर ही है, कोई फिक्स नहीं बता सकते। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अब आपका जो एग्जामिनेशन फॉर्म है तो वो कब तक आएगा, अगर आपके अगस्त में आपका RESULT आ जाता है तो ये मान के चलिए सितंबर को हटा लीजिए, देखिए ई आर का, फेल का, एबसेंट का कुछ स्टूडेंट सॉल्यूशन कराने के लिए जाते कैंपस, तो ये मान के चलिए सितंबर को हटाइए, अक्टूबर में हो सकता है कि आपके एग्जामिनेशन फॉर्म रिलीज कर दिए जाएँ और जिसमें आपको सारे सब्जेक्ट चूज़ करवाए जाएँ कि आपको फिफ्थ सेमेस्टर में और सिक्स सेमेस्टर में क्या लेना है। अब मैं ऑनर्स वालों को बता देता हूँ, आपके आठ सब्जेक्ट रहने वाले हैं। सेकेंड ईयर में आपके दस थे, थर्ड सेम में और फोर्थ सेम में पाँच पाँच, और आपके जो थर्ड ईयर है यानी फाइनल ईयर उसमें चार चार सब चार चार सब्जेक्ट रहने वाले हैं फिफ्थ सेमेस्टर में और सिक्स सेमेस्टर में। ऑनर्स का बता रहा हूँ। अगर प्रोग्राम का भी पूछना है तो आप कमेंट्स में पूछ लीजिएगा, मैं बता दूंगा। एग्जामिनेशन फॉर्म का सब कुछ क्लियर। अब आते हैं FEES STRUCTURE के ऊपर। तो आपकी जो FEES STRUCTURE है वो क्या रहने वाला है, देखिए मैं आपको बता देता हूँ, एक रेंज बता देता हूँ। थ्री हंड्रेड, वो सॉरी, थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड से बीच से लेकर चार हज़ार दो सौ यानी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड के बीच में आपकी फ़ीस रहने वाली है आपके फाइनल ईयर की। तो इतना जुगाड़ करके पहले ही रखिएगा कि आपकी इतनी फ़ीस लगने वाली है बयालीस सौ रुपये तक, सैंतीस सौ से लेके बयालीस सौ रुपये तक की आपकी फ़ीस लगने वाली है आपके फाइनल ईयर की। इसके बाद आपका फाइनल ईयर कंप्लीट हो जाएगा और आपको डिग्री प्रोवाइड करा दी जाएगी अगले साल। वो चलिए बात की बात है, कब मिलेगी या नहीं मिलेगी वो आपको बाद में बताएंगे, पर आप पास आउट कर पाएंगे। और ये बात आपको ध्यान रखना है, फिफ्थ एंड सिक्स सेमेस्टर में कोई भी गलती नहीं करनी है, आपको अच्छे से एग्जाम देने और सभी एग्जाम को पास करना है। ये मैंने एग्जामिनेशन फॉर्म का भी बता दिया कि आपके एग्जाम फॉर्म अक्टूबर तक आने के आसार हैं। फीस स्ट्रक्चर मैंने बता दिया सैंतीस सौ के बयालीस सौ के बीच में होगा। फोर्थ सेम का RESULT अपडेट बता दिया, अगस्त में आने के काफ़ी ज़्यादा आसार है, अभी पंद्रह दिन बचे हैं। और REGISTRATION कब होंगे, तो REGISTRATION को एग्जामिनेशन फॉर्म कहते हैं, जिसमें आपके फिफ्थ एंड सिक्स सेमेस्टर के दोनों के सब्जेक्ट एक साथ इंक्लूड होते हैं, जिसको आपका फाइनल ईयर का REGISTRATION माना जाता है। ये सारी चीज़ें क्लियर। तो तब तक आपको क्या करना है, अभी आप सिर्फ वेट ही कर सकते हो, बाकी RESULT जैसे ही आता है उसके बाद आपकी प्रक्रिया स्टार्ट की जाएगी। क्योंकि अभी इतने दिनों से आपको कोई अपडेट भी नहीं दिया जा रहा था, क्योंकि कोई अपडेट था ही नहीं, दे भी तो क्या अपडेट दें जब कोई अपडेट ही नहीं था। इसलिए आपको कहा था शांत रहिए, अपना जितना स्टडी पे फोकस करना है कर कीजिए, क्योंकि फाइनल ईयर है। फाइनल ईयर में जो कर गया सही काम वो आगे निकल जाएगा, और जो नहीं कर पाया वो एक साल ऐसे लटका रह जाएगा। तो आपको लटकने वाला काम नहीं करना है, सीधे आर या पार, सीधे डिग्री लीजिए, काम खत्म कीजिए, SOL का किस्सा खत्म कीजिए। क्योंकि इस बार जो बयालीस सौ या सैंतीस सौ रुपये लगने हैं उससे आपका पूरी डिग्री का काम खत्म हो ही जाएगा। बाकी यही चीज़ें आपको बतानी थी। बाकी जैसे कोई अपडेट आएगा तो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करते हो और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे जरूर रखना है और टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाएगा। जैसे कोई अपडेट आएगा टेलीग्राम पे या यूट्यूब पे तो आपको मिल ही जाएगा। बाकी कोई डाउट्स हो तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। चलिए फिर वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं।